किचन में आती है और पूरे किचन को फैला कर बड़े गुस्से में अपनी भावियों को आवाज देती हुई बोलती है भावी कहा हो आप क्या हुआ नेहा सुबा सुबा ये क्या हालत कर रखी है किचन के और इतना शोल क्यों मचा रही हो इसकी शकल तो देखो सुबा सुबा लाल पिर्च की तरह लाल हो रही है क्या बात है भावी बात ने बिल्कुल सही कही अच्छा आप लोग अभी यहां खड़े होकर मेरा मजाग पना रही हो रुको अभी बुलाती हूं भाईया को रुको नेहा वो लोग ऑफिस जाने के लिए त्यार हो रहे है उन्हें कॉफी नहीं मिली सोचा आप लोगों को परिशान ना करूँ खुद ही बना लूँ आप लोगों तो एक काम होता नहीं है लेकिन मुझे कॉफी मिल ही नहीं रही है कब से ढून रही हूं तुम कॉफी ढून रही थी यह किचन की समान से लडाई कर रही थी आपने तो मेरी यही पूछने वाली थी असुरत कहां से निकला है जो हमारी ननद रानी खुद से कॉफी लेने किचन में आई हैं बड़ी भाबी देखिए ये दोनों भाबियां फिर से मज़े चड़ा रही है एक तो कॉफी नहीं दे रहे हैं उपर से मुझे ताना मार रही है हमने ऐसा कप क से ना जब मैडम की आप खुलती अभी तो यह सोकर उठी है तो कॉफी क्या इनको नीद में पिलाते हम बड़ी भाबी मजली भाबी सही कह रही है फिर मैंने वहां रखती थी कॉफी और बोला भी था कि पी लेना नेकिन शायद ठंदी हो गई होगी और हमारी ननत खुद से तो कोई काम करने वाले नहीं है क्या बड़ी भाबी अब कि तीन तीन भाबी होते हुए भी मुझे काम करना पड़ेगा नहीं नेहा ऐसी बात नहीं है तुम बाहर कॉफी भीजती हो नेहा के जाने के बाद सब ही एक साथ मिलकर किचिन के कामों में लग जाते हैं और सब के औफिस जाने और किचिन का स्वारा काम खत्म करने के बाद प्रिया नेहा के कमरी में जाकर उसे कहती है नेहा चलो खाना खालो खाना तयार है क्या भावी अब मुझे खाना खाने के लिए उठकर कमरी से बाहर जाना पड़ेगा बताओ तीन भावियों के होने का भी कोई सुख प्रिया चुप चौप नेहा के कमरी से चली जाती है और कुछ समय बाद एक ठाली में खाना लेकर उसके कमरी में आती है और कहती है ये लो नेहा खाना खाके ठाली किचन में रख देना छूटी ठाली कमरे में रखना अच्छा नहीं होता नहीं होगा ये काम आज मैं बहुत थक गई हूँ कोई बात नहीं मैं आकर ले जाओंगी आप नाम करो बहुत थक गई होगी इतना कहकर प्रिया वहां से चली जाती है और नेहा आराम से अपने कंपरी में बैट कर टीवी देख रही होती है कुछ समय बात उसके बड़ी भाभी प्रतिभा उसके कंपरी में आकर क खाना खाया मैंने प्रिया को कहा था तुम्हें खाना देने के लिए रहने दीचे बड़ी भाभी वह क्या मुझे कहेंगी मैंने तो खुद ही किचिन में जाकर खाना खाया और फिर सारी सफाई भी करी अच्छा रुको अभी पूछती हो मैं उसे बुलाकर बुलाना क्या है भाभी वह रेखो खुद ही रुको प्रिया तुमने नेहा को तुपहर के खाने के लिए नहीं पूछा उपर से उससे किचन भी साफ करवाया नहीं भाभी ऐसा बिल्कुल नहीं है बलकि मैंने खुद इनको खाना लाकर दिया यहां तक कि इनकी जूटी थाली भी उठाई औ यह ओडर देने के लावा और काम ही क्या करती हैं सिर्फ काम से जी चुराती हैं काम चोर हैं वर्स भाभी बहुत बोल रही है अब मैं आपको काम चोर लगने लगी हूँ लगने जैसा क्या है काम चोर तो हो ही आप प्रिया इतना कहकर वहां से चली जाती है कुछ समय बाद नेहा के तीनों भाई ओफिस से घर आते हैं, अपने भाईयों को आते देखकर नेहा घर की साफ सफाई करने लग जाती है, जिसे देखकर उसका बड़ा भाई संजीव उसे पुछता है, जिस पर वो रूते हुए अपने भाईयों को सारी बात बताती है, जिसे सुनकर उसका ब अपनी बेहन से कितना प्यार करते हैं, अरे जिसकी तीन बाबियां होती है, वो ननन जमीन पर पैर नहीं रखती, और तुम लोग मेरी बेहन से इतना काम करवाती हो, अभी भी वो कर की सफाई में ही लगी थी, ऐसा नहीं है, हम मैंसे किसी ने भी उसको काम किरे नहीं बोला, और सफाई तो हो गई है, नहा, तुम ये सब क्यों कर रही हो, अच्छा, अभी तक तुम लोग उसे कामचोर ही बता रही है, अब उसे जूटा भी बना दो, देखे मैंने ये सब कुछ नहीं किया, नहीं बोला, आप गलत समझ रहे हैं, और तुम प्रिया, तुम मेरी बेहन है ही कामचोर, और जूटी भी, तुम पागल हो गई हो, क्या बकवास है ये, सही कह रही हूँ मैं, आपकी बेहन बहुत बड़ी वाली कामचोर है, और जूटी तो, बस पूछो ही मत, सारी काम हम से करवा लेगी, और उसकी पाद कहेगी, कि मैंने किया है, है भाबे, आप कि क्याा काम इसे ही करना है, तो तुम्हारा सब का यहाँ क्या काम, एक काम करो, हमारा हमारी बेहन देख लेगी, बस परो तुम सब, और यह क्या हो रहा है घर में, नेहा तुम जूट क्यों बोल रही हो, देखना, एक दिन तुम अपने इस काम चोरी और जूट बोलने के चर बहुत पच्टा होगी इतना कहकर नेहा की तीनों भावियां घर से गाउं चली जाती है जिसके बाद घर की और अपने भाईयों की सारी जिम्मेदानियां नेहा पर आ जाती है जहां वो एक ग्लास भी पानी खुद उठा कर नहीं लेती थी वहां उसे घर का सारा काम अकेले कर क्या हो गया तुझे अब क्यों अब तो तेरी भाविया भी नहीं है देख रो मत जाकर नाश्ता बना हम लेट हो रहे हैं मैं कुछ नहीं जा रही हूं बनाने जाकर अपनी बीवियों को लेकर आओ और वो बनाएंगी करवाओ उन से काम पेरी जान खा रखी है तो तुझे क बोला आप लोगों को ताकि वो मेरी मुठी में रहे उससे हो गयी मुझे माफ कर दो मुझे समझ आ गया है कि मैं ही कामचोर हूं भाविया नहीं मुझे पता है शायद तु भूल गई है कि मैं तेरा बड़ा भाई हूं मेरे साथ साथ वाकिए घरवाले भी तेरी आदतों से अलची तरह से वाकिफ हैं मैंने यह सब इसलिए किया ताकि तुझे महसूस हो कि बड़ी भाविया भी मां के समान होती है और तुझे उनकी एहमियत का एहसास हो अपने बड़े भाई की बात सुनकर उसे अपनी गल्ती समझा दी है और अपनी भावियों के वापस आने पर पून सबसे माफी मांगकर खुशी उनके साथ रहने लगती है और कामचोरी भी त्याग देती है अजे बेहत गुस्से में लाल पिला होकर शितर से बोलता है यार मुझे नहीं रहना तुमारे साथ बाहर जितनी ठंड नहीं पड़ रही उससे जादा तु तुम ठंडी हो महीना हो गया हमारी शादी को लेकिन तुमने ना एक महीने में मेरे सारे अर्मानों को ठंडा कर दिया बिल्कुल अपनी तरह है आखिर ऐसा क्या हुआ है इन दोनों पति पत्नी के बीच जो एक महीने में शादी डूटने पर बाता दे जानने के लिए चलिए कुछ साथ पी ओ मां कहां हो जल्दी से मेरा पानी गरम कर दो और एक कब चाय बना दो कड़कसी अब मुझे अपने कंबल को छोड़कर बाहर ठंड में इसके लिए चाय बनाने के लिए निकलना पड़ेगा ये भगवान काशिस नलायक की शादी होई होती तो मैं अपनी बहु को और दे द गोलता है मा में नहा कर भी आ गया आपकी चाय नहीं बनी अब तक यह ले तेरी चाय और यह हर बात पर मा मा करना अच्छा लगता है किया तो इस गर में आप ही हो तो आप को ही बलाँगा ना मा कैसी बात करती हो वही तो मैं कह रही हूं इस घर में में अग्地 हूँ अरे बाट धूनलो लड़की, कर लोंगा शादी। अजे के हाँ बोलते ही, कुम्ती अपने सभी रिष्टेदारों में उसकी शादी के लिए लड़की देखने को बोलती है। तब ही उसको उसकी दूर की मौसी, अजे के लिए शीतल नाम की लड़की का रिष्टा भीचती है। शीतल की तस्वीर देखके, दोनों माबेटी बात को पक्का कर देती है। और अगले ही हवते में दोनों की शादी भी हो जागी है। शीतल राजस्तान की गर्मियों से आई लड़की थी, जो कि दिल्ली की सर्दी को देखते हुए, अपनी नई नई सास से बोलती है। ममी ची, पता नहीं, इतने ठंड के लग रही है। प्लीज, आप मुझे कंबल बगारा दे दो, नहीं तो आज मैं मर जाओंगी। माशीतल को तो पहुत ठंड लग रही है, मैं इसको उठा कर कमरे में ले जाता हूँ। हाँ बेटा ले जा, आज ही अपनी बीवी को उठा कर कमरे में ले जाता है, और उसी कंबल से ढखकर सुला देता है। ये सब दिक कर कौम्ती अपनी बेटी से बोलती है। बेटा मैंने तो सोचा था ठंड में बहु से काम करवाऊंगी ताकि मुझे आराम मिले पर ये तो इस ठंडी में भी ठंड जैसी है माँ आपको काम की पड़ी है बेचारी को इतनी ठंड लग गई आते ही आप उसके लिए गरम गरम दूद देदो जिसके बाद वो भी अपने कमरे में आराम करनी चली जाती है अगली सुभा वो अपने कमरे से ही अपनी नई बहु को आवाज लगाते हुए बोलती है बहु ओ शीतल बहु ज़रा मेरे लिए एक सुभा की चाय लेया लाई माजी शीतल अपने कंबले से कंबल ओड़कर ही रसोई में जाती है जहां उसको गैस के पास जाकर बहुत अच्छा लगता है फिर वो अपनी सास के लिए चाय बना देती है और कंबल में ठिटूरती हुई उसके पास चाय लेकर जाती है ये देखकर गौंपी चाय लेकर उससे बोलती है बहु अगर तू ऐसे ठंड में कापती रहेगी तो घर के काम कैसे करेगी भारे राजस्थान में ठंड नाओ है यहां तो इतनी ठंड है कि मुझे अंदर तक ठंडा कर दिया अरे मेरी ठंड मे ठंडी बहू, खुद को थोड़ा गरम कर और नाश्ता बना, अजे को काम पर जाना है, ठीक है माजी बनाती हूँ, शीतल किसी तरह अपनी सास और पती के लिए नाश्ता बनाती है, जिसके बाद अजे नाश्ता करके काम के लिए निकल जाता है, जहां उसे एक राघव नाम का तोस्त बोलता है, भाई भाई तेरी शादी को एक दिन हुआ है और तू काम पर आ गया, अरे भावी के साथ इस सर्दी को एंजोई करना, अर किसी की शादी इन सर्दियों में नहीं होती, तेरी तो हुई है, तू लगी है, भाई ये सर्दी तो मुसीबत बन गई, अरे मेरे बीवी परफ की तरह थंडी है, मतलब उसको इतनी थंड़ लगते है, पूछ ही मत, तूंसे करम करे, भाग साले, इतने अच्छे मुसम को ऐसे ही साया करना है, राघव की बातों से अजे के सोय हुए जजबात भी जाग जाते हैं, इसलिए वो उशाम अपने बीवी को इंप अजे जी इतनी थंड़ में काभूंगे नहीं तो क्या करोंगी? अच्छा सुनो, मुझे खाना नहीं खाना, तो तुम मां को खाना खिला कर चल्दी कमरे में आना? ठीक है अजे जी, शीतल खाना बनाने में लग जाती है, तो अजे अपनी कमरे को अपनी शादी के बाद की पहली रात के लिए सजाता है, वैसे तो ये उसकी शादी की दूसरी रात थी, लेकिन उसके लिए तो पहली थी, वो पूरे कमरे को फूलों से जा दिता है, जिसके कुछ देर बाद, शीतल अपनी सास को खाना खिला कर कमभल में लिप्टी हुई, कमरे में आती है, और ये आपने क्या किया, सारे बैट पर फूल फूल गिरा दिये, तुमको इन फूलों को देखकर कुछ महसूस नहीं हो रहा है, हाँ हाँ हो रहा है न, गंदगी महसूस हो रही है, क्या यार क्या करतो आप, अटाव इनको, मुझे सोना है, बैसे भी ठेट लग लग रही है, सो ये उसको अचानक से कप-कपी छुटती है, और वो अजे को धक्का मार कर बोलती है, क्या कर रहे हो आप, धंडे-धंडे हाँ लगार कर डिस्रप कर रहे हो, पूरा शेरी कप-कपार है मेरा, हट दूर, सोने दो मुझे, पर शीतन हमारी शादी हुई है, तुम ऐसे कैसे मु से में आ जाता है, अगले दिन भी यही सब होता है, जैसे ही अजे शीतल के पास आने की कोशिश करता, वो ठंड का बहना बना कर सोजा दी, एक सुफ़ा कोंती अपने बहु बेटे को बुला कर बोल भी है, बहु और अजे सुन लो, तुम दोनों के शादी हो गई है, तो इस अलायक सुनाई दिया यह नहीं? मा, मुझे समझाने से अच्छा, आप अपनी बहु को समझाओ, मैं चला ओफिस, अजे अपने ओफिस चला जाता है, जहां उसका दोस्त राघव, उससे फिर पंगे लेने लगता है, जिसके कारण अजे का दिमाग और ज्यादा गरम हो जात है, यार मुझे नहीं रहना तुमारे साथ, बाहर जिता हमारी शादी को, लेकिन तुमने ना एक महिने में मेरे सारे अर्मानों को ठंडा कर दिया, बिल्कुल अपनी तरह है, आजे जी मुझे मुझे माफ कर दीजे, मैं आपके साथ ऐसा नहीं करना जाती थी, पर मैं क्या क करूँ, ये सर्दियों का मौसम मेरे लिए नया नया सा है, राजस्थान में इतनी ठंड नहीं पड़ती और मैं वहीं तो पली बड़ी हूँ, आपको पता ही है, तो मुझे अर्जस्ट करने में थोड़ी सी दिक्कत तो होगी ना, माफ करना शीतल, अपनी ख्वाइशों के जलते में भूल ही गया, कि तुम इस जड़ी और यहां की सर्दियों के लिए नहीं हो, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम पर इतना गुस्सा किया, कोई बात नहीं, इसमें आपकी कोई गल्ती नहीं है, वैसे भी शादी के बाद हर हस्बिन को अपनी वाइब से कुछ तो उमी को यहां के मौसम के हसाब से गरम कपड़े लाके देता है, जिससे वो घर के काम भी बड़े अराम से कर सके और उसे थन भी ना लगे, साथ ही अपने कमरे के लिए वो एक हीटर लाके रख देता है, जो कमरे के तापमान को गरम कर देता है, जिसके कारण फाइनली एक महीने बाद उसकी शादे की पहले रात आती है जिसमें वो और शितल सच में एक दूसरे के करीब आ जाते हैं एक रात तनीशा अपनी बैट पर सिकुड कर लेटी होती है तब ही कमरे में उसकी सास निलिमा आती है और ऐसे ठंड से कापता हुआ देखकर उसके पती दानिश को बुला है भगवान इसका सर तो बहुत करम हो रहा है लगता है ठंड की वज़े से तेज बुखार हो गया है मां मैं इसके लिए कंबल लेकर आता हूं अभी हाँ बेटा जल्दी लेकर आ अगर इसने मेरी बात मानी होती तो अभी इसकी तबित इतनी खराबना होती पर नहीं सास की किस बहु को राज आती है बहु तु ठीक तो है ना मा जी मुझे बहुत कपाच सी हो रही है हीटर ओन कर दीजिए ना उसकी इतना कहते ही निलिमा रूम में हीटर ओन कर देती है और दानिश भी उसी कंबल उड़ा देता है तनीशा को शुरू से ही मॉडन कपड़ी पहने का बहुत चोक था चाहिए गर्मी हो या सर्दी वो स्लीबलेस ड्रेस और शॉट ड्रेसिस ही पहना करती और वो दिखने में भी बहुत होड थी वो जहां भी जाया करती अपने जलवों से वहां का टेंपरेचर बढ़ा दिया करती और अपनी इसी होटनेस पर उसे बहुत ज़ अला करती नवंबर का महिना शुरू होता है हवाओ में थोड़ी ठंडक आनी शुरू हो जाती है और एक दिन तनीशा शाम के वक्त बजार से सबसी लेकर घर आती है तो वो देखती है कि उसकी सास चाधर को ओड़े हुए होल में बैठी है तनीशा उसके पास आकर बोलती है मा जी आपकी तवित खराब है क्या ठंड लगने पर नहीं अच्छा तो आपको ठंड लग रही है ऐसा बोलिये ना अब जब ठंड आ गई है तो गर्मी तो लगने से रही और तुझे कितनी बार काहा है ऐसे कपड़े पहन कर बाहर मच जाया कर मा जी मुझे आदत है इन कप लेगी ना अदर तूनों सास बहू बाते कर ही रही होती है कि तभी दानिश भी अपने दोनों हाथों को मलते हुए घर आता है और आकर बोलता है मा मौसम बदल रहा है लगता है कल से स्वेटर पहन कर ओफिस जाना पड़ेगा मुझे समझ नहीं आता अभी तो नंबर शुर कर लेकर चलती है तनीशा तुम भी अब स्वेटर पहनना और शोल ओड़ना शुरू कर दो क्योंकि आती और जाती सर्दी से बच कर लेना बहुत जरूरी होता है स्वेटर अरे बेटा यह पूरी बाजू के कपड़े पहन ले वहीं बहुत है पर इसे ठंड से थोड़ी बच अपनी सास के कहने पर शोल ट्रेस पहना छोड़ कर साड़ी बहनने लगती है लेकिन स्लीवलेस ब्लाउस के साथ ऐसे ही एक दिन उसकी सहली तान्या उसके घर आती है और निलिमा से बोलती है नमस्ते आंटी कैसी है आप अरे मैं तो बहुत बढ़िया हूं बेटा अरे मैं अब क्या कहूं बेटा मुझे तो समझ ही नहीं आता कि कौन सी भाशा में कहूं इसको कि इसकी खोपड़ी में बात कुसे तान्या तू तो मुझे जानती है ना सर्दी हो या गर्मी मैं फैशन में रहना नहीं छोड़ सकती और यहीं तो मेरी पैचान है वैसे भी इतनी सर्दी नहीं आई अभी कि तनीशा को स्वेटर पहन कर अपनी फिगर को छुपाना पड़ लड़कियों को ठड़नी लगती मैंने वसी वाद सुनी थी कि नाज तुझे देखकर यकीन भी हो गया है यह लाइन तुझ पर ही फिट बैटती है अब मैं इतनी होट हूं तो मैं क्या करूं इतना कहकर वो उसकी पतली सी साड़ी में तान्या के साथ बाहर चली जाती है ऐस इसक्रिम खाने का अपना एक अलगी मज़ा होता है लो लो आप भी ट्राइगरो यह एसक्रिम अपके गले से पेट में जाएगी ना तो जो ठंटक महसूस होगी ना उसकी तो बात ही कुछ और है अरे तू ही ठूस इसे और तू ही ले इसका मजा मुझे नहीं ठंड में मरना जिसके बाद वो मुझ बनाते हुए वहां से चली जाती है अगले दिन तनीशा अपनी सास के साथ कहीं जा रही होती है लेकिन तनीशा अपनी सास से थोड़ा आके आके चलती है तभी कुछ लड़के इतनी ठंड में उसी देख कर छेटे हुए बोलते है यार अचानक से यही लड़ता है यार एकसी लड़के अगर तेरे भाई की चीह बन जाएगे ना तो ठंड में तो एटर का पैसा ही बच जाएगा यह सब सुनकर उसकी सास मेली मा उन लड़कों के पास जाकर बोलती है बेटा ठंड बगाने के और भी तरीके होते हैं वो क्यों ट्राय नहीं मतलब नहीं समझा में अटी जी अरे क्या बात करते हो बेटा अभी सा थी हूं इतना बोलकर वो सामने वाले दुकान से जाड़ो ठाकर उन दोनों के दुलाई करने लगती है और बोलती है इतनी गर्माहट काफी है या दो चर धाड़ों और लगाओं ताकि गर्मी के साथ सा प्रमोरियों का भी एहसास हो जाए उसके इतना कहते ही दोनों लड़के वहां से 9-11 हो जाते हैं और आसपास की सारे लोग उसे देखने लगते हैं तब ही तनीशा पीछे मुड़कर देखती है कि उसकी सास ने हाथ में जाडू लिया है और वो गुस्से में खड़ी है जिसके बोलकर वो निलिमा का हाथ पकड़कर उसे घर लेकर आती है जहां दानिश भी था तब ही निलिमा अपना हाथ छुड़वाते हुए गुस्से में बोलती है छोड मेरा हाथ और अब प्यार से नहीं बोलूगी सर्दियों में अपनी होटनेस को त्याग कर शरीद को ठड़ से बचाने के बादे में सोच देख अपनी स्किन को ठंडी हवा लगने से कैसी रूखी सी हो गई है यह उपर से गली मोहले के अपना गुस्से में क्यों है गुस्से में तो मुझे होना चाहिए दानिश जी आज इनोंने बीच रोट पर दो लड़कों को जाड़ों से सूथ द मा तो इसमें गलत क्या है बाकि तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि माने ऐसा क्या तुमारे लिए अच्छा और इनकी इस हर्गत के बाद जिन लोगों का ध्यान मुझ पर नहीं था ना वो भी मुझे घुर गुर का देखे जा रहे थे उसका क्या अब सर्दियों में ऐसे कपड़े पहन कर घुमेगी तो लोग तुझे नहीं देखेंगे तो और क्या देखेंगे यह जो तु कहती रहती है ना सर्दियों तेरा क्या बिगाड लेंगी एक दिन यहीं सर्दी तुछ पर अपना कहर बरसाएगी बस मा जी जो होगा देखा जाएगा इतना कहकर वो बि पहन ले और छत्री भी ले जा अरे माजी आप चिंता मत करो मैं थोड़ी देर में ही तो घर आ जाओंगी जिसके बाद वो अपनी सास की बात माने पिना ही चली जाती है कुछ देर बाद जब वो घर वापस आ रही होती है तो ठंडी हवाओ के साथ हलकी बारिश होने लगती दानिश उसे कंभल उढ़ाकर डॉक्टर को कॉल करता है और कुछ दिल में डॉक्टर उसे चेक करके बोलती है इतना कहकर डॉक्टर चली जाती है जिसके बाद निलिमा कहती है देखा भू ठंडी को हलके में लेने का नतीजा अब नहीं कहेगी माजी मैं बहुत होट हूँ म है माजी में समझ चुकी हूँ कि हर चीज की हद होती है और फैशन के चक्कर में हमें खुद को नुक्सान नहीं पोचाना चाहिए